संजय जायसवाल जी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं और अभी वर्तमान में सांसद हैं। उन्होंने तो खुद बयान दिया कि सब जगह शराब मिलता है, दिखता नहीं है। गोपाल मंडल जी हैं, जदयू के विधायक हैं, उन्होंने खुद बयान दिया, अपने ही सांसद पर बयान दिया कि अजय मंडल जी शराब मंगवाते हैं और शराब का सेवन करते हैं। और शराबबंदी जिस दृढ़ इच्छा शक्ति के से लगाई गई, लेकिन जो है इसको सरकार सफल नहीं करा पाई। बिना रिश्वत के कहीं एक काम नहीं हो रहा है, चाहे वो अंचल चले जाइए, प्रखंड चले जाइए, थाने चले जाइए, किसी भी सेक्टर में कहीं भी बिना रिश्वत का कोई काम नहीं हो रहा है।
नमस्कार, आप first look Bihar देख रहे हैं और मैं हूं अभिषेक रंजन। देखिए कि बिहार में शराबबंदी कानून लागू है। अब बिहार में लगातार जो है शराब से मौत का मामला सामने आ रहा है। ऐसे में देखिए कि मुजफ्फरपुर में भी जो है जहरीली शराब का मामला सामने आया था। और देखिए कि अब जो है बिहार में जिस प्रकार से शराबबंदी कानून लागू हुआ था, जिस समय शराबबंदी कानून लागू हुआ था उस समय nitishkumar राजद के साथ थी। ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व मंत्री और राजद के विधायक है israilmansuri, इनसे बातचीत करेंगे। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, कितना सफल?
देखिए, शराबबंदी कानून कितना सफल है तो जो एनडीए के लोग हैं, चाहे जेडीयू के लोग हैं, जो एमपी हैं, एमएलए हैं, वो लोग बोलते रहते हैं। संजय जायसवाल जी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं और अभी वर्तमान में सांसद हैं। उन्होंने तो खुद बयान दिया कि सब जगह शराब मिलता है, दिखता नहीं है। गोपाल मंडल जी हैं, जदयू के विधायक हैं, उन्होंने खुद बयान दिया, अपने ही सांसद पर बयान दिया कि अजय मंडल जी शराब मंगवाते हैं और शराब का सेवन करते हैं। तो जब सत्ता के लोग ही जब बोल रहे हैं, विधायक और मंत्री एनडीए के, कि शराबबंदी फेल है, तो फिर हमको नहीं लगता है कि इस पर हमको बोलने का बहुत ज़्यादा जरूरत महसूस हो रही है।
आप, आप लोग की सरकार के समय ही लागू हुआ, आप लोग सरकार में थे उस समय, उस समय इस कानून लागू हुआ था।
देखिए, नशा मुक्त समाज हो, हर व्यक्ति कल्पना करता है। हम लोग भी चाहते हैं कि न समाज नशा मुक्त समाज बने, अच्छा हो। और शराबबंदी जिस दृढ़ इच्छा शक्ति के से लगाई गई, लेकिन जो है इसको सरकार सफल नहीं करा पाई। कहीं ना कहीं अधिकारियों का दोष है, नहीं तो शुरू में तो बड़ी अच्छी सफल दिख रही थी, लेकिन जैसे जैसे सरकार का इकबाल खत्म हुआ है, पदाधिकारी जो है सो मिली भगत करके शराब बेचवाने का काम कर रहे हैं।
ऐसा तो नहीं लगता कि बिहार में पूरी तरह सबसे शाही हावी हो गई है?
निश्चित तौर पर बिना रिश्वत के कहीं एक काम नहीं हो रहा है, चाहे वो अंचल चले जाइए, प्रखंड चले जाइए, थाने चले जाइए, किसी भी सेक्टर में कहीं भी बिना रिश्वत का कोई काम नहीं हो रहा है। और जो सामाजिक कार्यकर्ता है, जनप्रतिनिधि है, चाहे किसी पार्टी से संबंधित हो, किसी का कुछ नहीं सुना जा रहा है। अफसरशाही राज चल रहा है यहाँ बिहार में।
कैसा अब बिहार में लॉ एंड ऑर्डर फिलहाल कैसा है?
विधि व्यवस्था का आलम यह है कि कोई ऐसा दिन नहीं है जो किसी जिले में गोलीबारी की घटना नहीं होती है। हत्या, बलात्कार, लूट याम हो गया हुआ है।
पूरे एनडीए सरकार में जो है पूरा बिहार में अपराध चरम सीमा पर चल रहा है।
अच्छा, आप एनडीए लगातार कहती है कि राजद के समय जंगल राज हुआ करता था।
देखिए, तो कुछ तथाकथित लोग जो बोलते थे कि जंगल राज है, तभी तो दिन दहाड़े गोली चल रहा है, हत्या बलात्कार हो रहा है, तो अभी इसको, इस राज को क्या कहिएगा, महाजंगल राज बोलेंगे।
चुनाव आने वाले हैं 25 में, और फिलहाल अभी उपचुनाव बिहार में होने हैं चार विधानसभा में। क्या लग रहा है कि क्या लग रहा है कि चारों में से उम्मीद लगेगा राजद सीट निकालेगी?
निश्चित तौर पर उपचुनाव के डर से तो एनडीए के लोग आपस में बैठक कर रहे हैं, आपस में लोग बैठक किए हैं उपचुनाव में, अभी तो फाइनल बाकी है।
बैठक करें आपस में,
एक तेजस्वी यादव चौंतीस साल का नौजवान के डर से तमाम लोग एक हो चुके हैं और देखिएगा उपचुनाव में राष्ट्रीय जनता दल विजय प्राप्त करेगा।
अच्छा, एक पीके का नाम आपने सुना, प्रशांत किशोर, वो भी वो चुनाव में उतर गए हैं। दो अक्टूबर को उनका पार्टी बना था, अब मैदान में उतर चुके हैं, अपने अपने प्रत्याशी को उन्होंने खड़ा कर दिया है।
ना ना, स्वाभाविक है, लोकतांत्रिक व्यवस्था में तो हर आदमी का अधिकार है चुनाव लड़ने का, पार्टी बनाने का। तो ऐसा बहुत सारे पार्टी है जो बिहार में चल रहा है, सभी जगह अमूमन इस तरह का पार्टी तो बनता रहता है।
प्रशांत किशोर का दावा है कि आने वाले समय में हम लोग सरकार बनाएंगे, पूरे विधानसभा में 243 सीट पर मतलब उम्मीदवार को खड़ा करेंगे 2025 में।
ना ना, ठीक है, शुभकामना है। कौन पार्टी नहीं, जो भी पार्टी बनता है सरकारें बनाने के लिए पार्टी बनती है। और हर पार्टी के लोग दावा करते हैं कि हमारी सरकार बनेगी, हमारी ये क्या कहते हैं मैंडेट है, हमारा पब्लिक में अपूर्व कहता है कि हम हार रहे हैं चाहे हमारा कुछ नहीं है। ये तो हर पार्टी के लोग दावा करते हैं, दावा करने से कोई रोका थोड़ी है।
25 में क्या लग रहा है?
पच्चीस में जो है सो तेजस्वी प्रसाद यादव जी बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे, क्योंकि जिस तरीके से अपराध भ्रष्टाचार जो आम आवाम एकदम परेशान है, गरीब नौजवान छात्र किसान सभी लोग परेशान हैं। और सत्रह साल और बनाम सत्रह महीना का विकास गाथा जो तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने बेरोजगारों को जो नौकरी देने का काम किया है, नौकरी मॉडल पर बिहार को ले जाने का काम किया है, इससे तमाम ए टू जेड तमाम वर्गों का लोग, छात्र नौजवान सब लोग की चाहत है कि ये पुनः एक बार बिहार का मुख्यमंत्री युवा नेतृत्व श्री तेजस्वी प्रसाद यादव को बनाए।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कांठी से विधायक है इसराइल मंसूरी और बिहार सरकार के पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं। लेकिन जिस प्रकार से बिहार में शराबबंदी कानून लागू है और जिस प्रकार से लगातार जो है बिहार में अपराध बढ़ रहे हैं, इसको लेकर सरकार पर इन्होंने निशाना साधा। इसके साथ ही इन्होंने 2025 में तेजस्वी यादव की सरकार बनेगी, इसकी भी दावा इन्होंने कर दी है। बने रहिए first look Bihar के साथ आगे भी खबरों के लिए, तब तक के लिए नमस्कार।